हेलो ब्यूटीफुल लेडीज, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छी होंगी। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। हम सब लेडीज का जो सारा दिन है वो घर के कामों में ही निकल जाता है और जो घर के काम है वो खत्म होने का नाम ही नहीं लेते हैं। मैं किस तरह से अपने घर के कामों को बांटती हूँ, किस तरह से अपने घर के सारे काम को खत्म कर लेती हूँ, जिससे कि मुझे अपने लिए भी टाइम मिल जाता है और जो मेरा घर है वो भी एकदम से ऑर्गेनाइज रहता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज की ये Video. शायद आपको इस Video से कुछ सीखने को मिल जाए। अगर आपको ये कुछ सीखने को मिल जाए इस मेरी Video से तो मुझे कमेंट करके बताना, मैं आगे चलकर और भी अच्छी अच्छी वीडियोस हैं वो आपके लिए लेकर आऊंगी। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं हम आज की ये Video.
तो आज का जो मेरा टास्क है वो है इस सोफ़े के साथ। तो मैं आज अपने सोफ़े को ड्राई क्लीन करने लगी हूँ, क्योंकि इन दिनों ना काफ़ी सारी धूल मिट्टी है जो आ जाती है, क्योंकि पता ही नहीं लगता कब आंधी तूफान आ जाते हैं। और मेरे जो सोफ़े हैं ना वो भी वेलवेट के हैं, तो इसमें ना धूल मिट्टी ना बहुत ना अच्छे से ना मतलब कि नज़र आती है। तो मैं इसको साफ़ करने लगी हूँ आज इस मीठे सोडे के साथ। जो हमारे किचन में खाने वाला सोडा होता है ना, तो मैंने बस वही लिया है। तो मैं इस तरह से ना सारे जो अपने सोफ़े पर जो सोडा है खाने वाला वो मैं इस तरह से बिखेर रही हूँ। इससे क्या होगा, एक तो जो भी इसके अंदर हमारे सोफ़े के ऊपर जो भी गंदगी होगी ना वो सारी बाहर आ जाएगी, और ऊपर से जो भी Bacteria जो धूल मिट्टी के साथ आ जाते हैं ना वो भी सारे के सारे हैं जो वो दूर भाग जाएंगे। तो ये ना बहुत ही ना अच्छा सा सोल्यूशन है इस तरह से सोफ़े को क्लीन करने के लिए, क्योंकि जो वेलवेट के सोफ़े होते हैं ना तो वो अच्छे से क्लीन नहीं होते जितना भी हम करें, क्योंकि ना मिट्टी वगैरह ना नज़र आती है। और जो दूसरे सोफ़े होते हैं ना जैसे कि लेदर वगैरह के, वहाँ पर तो हल्का सा कपड़ा गीला लगा दो तो वो साफ़ हो जाते हैं। तो ये देखो मैंने ना इस तरह से सारे सोफ़े पर बिखेर दिया है। तो दो घंटे के लिए मैं इसको ऐसे ही छोड़ दूंगी। तो अभी मैंने ना अपने बेटे को स्कूल भेजना है, उसको भेजने के बाद फिर मैं ना इसकी तरफ आऊँगी और इसको अच्छे से क्लीन करूँगी और दिखाऊंगी आपको कि कैसे इसमें से मिट्टी है जो वो निकल जाती है। तो अभी मैं इसको दो घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ती हूँ। तो बस ये देखे मेरा बेटा भी अब स्कूल जा रहा है, तो मैं आ गई हूँ किचन में। तो जो मेरा आज का दूसरा टास्क है वो है किचन के कबर्ड को क्लीन करने के लिए। तो मैंने ना इस तरह से थोड़ा सा पानी गर्म किया है और जो मैंने सोल्यूशन बनाया था ना आपके साथ मैंने सोल्यूशन share किया था, तो ये देखो जो मैंने आपके साथ बोतल में ये बनाया था, तो बस मैं ये सोल्यूशन ले रही हूँ। तो जिसने ये मेरी Video नहीं देखी तो वो देख ले, तो मैं आपको बता भी देती हूँ मैंने इसमें क्या यूज़ किया था। तो मैंने इसके इसमें थोड़ा सा डिश वॉश यूज़ किया था और साथ में इसमें टूथपेस्ट यूज़ की थी और मीठा सोडा जो मैंने अभी यूज़ किया ना वही वाला यूज़ किया था, और साथ में मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया था। तो ये बहुत ही बढ़िया सा सोल्यूशन बनकर हमारा तैयार हो गया है। तो इसी से साथ में अब अपने जो कबर्ड है वो मैं इससे क्लीन करने लगी हूँ। तो मैंने ये थोड़ा सा सोल्यूशन लिया है, इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा गर्म पानी ऐड किया है। तो ये देखिए मैं इस तरह से जो कबर्ड है वो मैं क्लीन कर रही हूँ, क्योंकि जो नीचे वाली कबर्ड्स होती है ना वो तो हम हाथ के हाथ साफ करते ही रहते हैं, क्योंकि सारा दिन हाथ लगते रहते हैं तो करते रहते हैं। और जो ऊपर की कबर्ड्स होती है ना वो रह जाती हैं, वो हम डेली साफ नहीं कर पाते हैं। तो इसलिए ना हमें ना कोई दिन चूज़ कर लेना चाहिए कि आज हमने ये काम करना है और आज हमने वो काम करना है। अगर हम इस तरह से चूज़ करेंगे ना काम को, बांट लेंगे काम को, तो हमारा जो काम है ना आसान हो जाएगा, हमें थकावट भी नहीं होगी किसी भी तरह की, और जो हमारा काम है वो भी ख़त्म हो जाएगा और जो हमारा घर है वो भी ऑर्गेनाइज रहेगा, साफ़ सुथरा रहेगा। तो इस तरह से मैंने आज है जो मैंने दो काम थे वो करने थे, एक तो मैंने अपने सोफ़े क्लीन करने थे और एक मैंने जो अपनी कबर्ड्स थी वो क्लीन करनी थी। तो ये देखें मैं इस तरह से जो सारी कबर्ड है वो मैं क्लीन कर रही हूँ, क्योंकि मेरी जो कबर्ड्स है ना वाइट कलर की हैं और वाइट कलर को तो आपको पता ही है कितनी केयर करनी पड़ती है, तो इसलिए ना मैं इसको अच्छे से साफ़ करती हूँ। तो ये सोल्यूशन तो बहुत ही बढ़िया है, क्योंकि इसमें टूथपेस्ट और जो मीठा सोडा डाला है ना, इससे ना जो हमारी किसी भी चीज़ को हम साफ़ करेंगे ना तो वो बहुत ही ना अच्छे से चमक उठती है। तो साफ़ करने के साथ साथ ना मैं साथ के साथ ही कपड़ा भी है जो सूखा और गीला कपड़ा साथ के साथ ही लगा रही हूँ, ताकि ना इस पर कोई किसी भी तरह के ना कोई निशान ना पड़े। अब इसके साथ ही जो चिमनी है ना वो भी मैं क्लीन कर लूँगी, क्योंकि हम डेली चिमनी को भी ऊपर से क्लीन नहीं करते, क्योंकि इतना हमारे पास टाइम ही नहीं होता कि हम करें। जो नीचे का एरिया होता है वो तो हम अच्छे से क्लीन कर लेते हैं, क्योंकि वहाँ पर हमारा हाथ पहुँच जाता है। जो ऊपर का एरिया होता है ना वो हम इतनी जल्दी से नहीं करते, उसके लिए हम कोई ना कोई दिन है जो वो डिसाइड करते हैं कि आज हम ये वाला काम करेंगे और आज हम वो करेंगे। तो इसीलिए मैंने एक ना एक दिन है जो मैंने डिसाइड किया होता है कि आज मैंने ये करना है। तो बस चिमनी भी मैंने अच्छे से क्लीन कर ली है। तो इस तरह से ना जो हमारा घर है ना साफ़ रहता है और ना डेली हमें इतना काम भी नहीं करना पड़ता। तो बस ये भी मेरा हाथ के हाथ हो गया है काम। अब मैं आ गई हूँ अपनी गैस की तरफ। तो अगर ये ना ना साफ़ हो तो ना लगता ही नहीं है कि हमारी किचन साफ़ है। तो बस इसका, इस पर भी मैं वही वाला सोल्यूशन है जो यूज़ कर रही हूँ। तो इसमें मैं, अब मैंने आपको पहले भी बताया था, अगर आपके गैस के ऊपर निशान पड़ जाते वो नहीं साफ़ होते तो आप टूथपेस्ट के साथ भी इसको क्लीन कर सकते हैं। तो टूथपेस्ट तो मैंने इसके अंदर सोल्यूशन में डाली हुई है, तो इससे भी बहुत अच्छे से क्लीन हो जाते हैं। तो गैस के ना नीचे से भी ना अच्छे से क्लीन किया करो, क्योंकि इसके नीचे भी ना काफ़ी सारी गंदगी है जो रह जाती है। तो ये देखें इस तरह से मैंने सारे काउंटर टॉप को भी अच्छे से क्लीन कर लिया है। तो बस ये वाला काम भी मेरा हो गया है। तो इस तरह से ना हमारा घर है ना साफ का साफ लगता है और हमें कोई भी थकावट भी नहीं होती है।
तो दो घंटे हो चुके हैं, मैं आ चुकी हूँ अपने सोफ़े क्लीन करने के लिए। तो मैंने एक टॉवल ले लिया है जिसके साथ मैं अच्छे से क्लीन कर रही हूँ। जो हमने इसके ऊपर सोडा डाला था ना, मीठा सोडा, तो उसको मैं अच्छे से क्लीन कर रही हूँ। इस तरह से ना रब करने से जो भी धूल मिट्टी हमारे सोफ़े के ऊपर आ जाती है ना, वो सारी की सारी क्लीन हो जाएगी। वैसे तो मैं डेली ना अपने सोफ़े के ऊपर कपड़ा सूखा लगाती हूँ, साफ करती हूँ जब मैं डस्टिंग करती हूँ, पर उससे क्या होता है कि इस तरह से जो हम साफ करते हैं ना तो मिट्टी वैसे नहीं निकलती है जैसे इस तरह से निकलती है। तो ये एक तरह से ना ड्राई क्लीन हो जाते हैं हमारे सोफ़े, क्योंकि इसके ऊपर Bacteria होते हैं जो वो भी क्लीन हो जाते हैं और जो धूल मिट्टी है ना वो भी क्लीन हो जाती है। तो इस तरह से ना हमें ना महीने में एक बार या दो महीने बाद हमें इस तरह से अपने सोफ़े को क्लीन करना चाहिए। तो आपको नज़र आ रही है ना, ये देखें किस तरह से मिट्टी है जो इसमें से निकल रही है। वैसे तो मैं इसको क्लीन करती रहती हूँ, पर इस तरह से ना अगर करें ना तो काफ़ी अच्छे से जो हमारे सोफ़े हैं ना क्लीन हो जाते हैं। तो इस तरह से अगर हम अच्छे से क्लीन करें ना तो क्या होता है कि हमारे ना काफ़ी टाइम निकल जाते हैं और हमें बाहर से ना ड्राई क्लीन करवाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती। अगर हम अपने घर पर अपने इसी तरीके से करते रहे ना साफ, तो ये मीठा सोडा है ना जो हमारे किचन में तो काम आता ही आता है, हमारी डस्टिंग में, हमारी सफाई में बहुत ही काम आता है। इससे हमारी जो सफाई है बहुत ही अच्छे से हो जाती है घर की, और जो हमारे घर के काम हैं वो भी बहुत अच्छे से आसान तरीके से हो जाते हैं और हमें कोई मेहनत भी नहीं करनी पड़ती है और हमारे सारे काम झटपट से हो जाते हैं। तो ये देखें, तो इस तरह से मैं सारे सोफ़े को क्लीन कर रही हूँ। जो साइड्स में भी है ना मिट्टी वगैरह चले जाती है तो इसको अच्छे से क्लीन कर लेते हैं। तो बहुत ही अच्छे से हमारे सोफ़े हैं जो चमक के बाहर आ जाएंगे। तो इस तरह से बच्चे भी, छोटे बच्चे जिनके घर में होते हैं ना, तो इस तरह से बैठे तो कोई भी दिक्कत नहीं होती, क्योंकि Bacteria free हमारे जो सोफ़े हैं जो इस तरह से बन जाएंगे। तो ये देखिए जो सारा मेरा टॉवल है ना वो काला हो चुका है, इतनी सारी जो मिट्टी थी इसमें से निकल गई। अभी और है जो मैं इसको अच्छे से साफ कर लूँगी। तो ये देखो किस तरह से चमक उठे हैं मेरे ये सोफ़े। तो एक तरह से मैंने ड्राई क्लीन कर लिया है। तो दो टास्क थे जो मैंने आज कंप्लीट किए हैं। तो कैसी लगी आपको ये मेरी आज की Video? अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी Video को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, ज़्यादा से ज़्यादा share करना। मिलते हैं आपसे अगली Video में, तब तक के लिए गुड।